किसान साथियों, अभी जो हम सारी दवाओं का ओवरव्यू कर रहे हैं तो आज ये चौथा पार्ट है। इसमें आज हम फंगीसाइड और herbicide का देख लेंगे कि खरपतवार नाशक में बेस्ट किसका रिजल्ट रहा और फंगीसाइड कौन सी कंपनियों के बेस्ट हैं। तो नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, मैं हूं आपका दोस्त राहुल और आपके अपने चैनल Bharrya Agro Farm में आप सभी का स्वागत है। किसान साथियों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक जानकारी देना चाहूँगा। अभी Bharrya Agro Farm का गिव अवे चल रहा है, जिसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करें। वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के अंत में या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस वीडियो को फुल देखकर आप उस पर अच्छा सा कमेंट करें, जिससे आपको उसमें एक क्विंटल सोयाबीन या एक दस हज़ार रुपये कीमत वाला मोबाइल जीतने का मौका मिलेगा। चलिए किसान साथियों, अब आते हैं हमारी वीडियो पर। सबसे पहले किसान साथियों, हम फंगीसाइड की बात करें तो किसान साथियों, एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, ये हमारे मन में एक भ्रांति रहती है कि एक फंगीसाइड डाल दिया और हमारा काम हो गया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है किसान साथियों, क्योंकि आजकल बीमारियां इतनी ज़्यादा हैं फसलों में, क्योंकि उस पार्टिकल पर्टिकुलर बीमारी को, उस डिजीज़ को पर्टिकुलर केमिकल ही चाहिए। अब ये तो हमें खेत में देखने से पता चलेगा। जैसे मैं सोयाबीन की बात करूं, कम पानी का है, जैसे आपने पिछली वीडियो में देखा होगा कि स्टार्टिंग में अगर हम एक छोटा सा स्प्रे कर देते हैं तो हमें बड़ा स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे डाउनी मिल्ड्यू नाम की फंगस है, उसमें नॉर्मल सा मैनकोजेब का स्प्रे कर दें तो बाद में हमें ये प्रेगजर या ओपेरा जैसी दवाओं के स्प्रे करने की ज़रूरत हो सकता है बिल्कुल भी ना पड़े या बहुत कम पड़े। तो ये बिल्कुल चांसेस हैं। तो फंगीसाइड में कोई भी एक नहीं कह सकता कि ये वाला बहुत अच्छा है या ये वाला नहीं है। हर एक फंगीसाइड की हर एक बीमारी पर ज़रूरत है और उसको हमें डालना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि हम सारे डाल दें, अगर सारे हम डाल देंगे तो हमारी लागत बढ़ती जाएगी। तो हम लागत को अपनी कंट्रोल करें। जैसे आप ये सामने देख रहे हैं, रोडो स्टार वाला आप देख रहे हैं, ये मैंने स्प्रे किया है। और भी जहाँ पर ज़रूरत मुझे महसूस हुई कि महंगे वाला डालना है तो वहाँ पर मैंने ओपेरा भी डाला है और प्रेगजर भी डाला है। तो इन सब के भी रिजल्ट अलग अलग हैं, क्योंकि ज़्यादा अगर बारिश वाला क्षेत्र है, जहाँ नमी वाला जल भराव वाला क्षेत्र है तो प्रेगजर जैसे काम करेंगे। नॉर्मल वाला है तो रोडो स्टार अच्छा रहेगा, इसका नॉर्मल खर्चा दो सौ रुपये के लगभग बैठता है, प्रेगजर का सात आठ सौ रुपये बैठता है। तो अलग अलग कंडीशन में अलग अलग हैं। ये हो गई साथियों सोयाबीन की फसल के टाइम पर बात। अब आती है बात कि इम्पोर्टेंट है जो रबी का सीज़न है उस पर हम देखें तो चने में सबसे ज़्यादा समस्या होती है कि उकटा रोग, उगरा भी बोलते हैं बहुत, तो उकटा रोग अधिकतर जगह समस्या का कारण है। सबसे इम्पोर्टेंट है किसान साथियों, उसमें फंगीसाइड से पहले हम थायोमेथॉक्सोम से अगर उसका बीज उपचार करके हम बोते हैं तो काफ़ी हमें बेनिफिट मिलेगा। उसके बाद स्टार्टिंग में जब हमारी फसल 15 से 20 दिन की है तो अगर हम कोई उन्नीस उन्नीस का स्प्रे कर रहे हैं तो साथ में आप हेक्साकोनाजोल का स्प्रे कर दें, काफ़ी सस्ता है, सौ रुपये एकड़ के करीब बैठेगा, ज़्यादा खर्चा बिल्कुल नहीं होगा हमारा। अब आती है बात किसान साथियों, जब हमारी फसल फूल से फल बनने लगते हैं चने में, तो वहाँ पर उकटा रोग दोबारा देखने को मिलता है। जो जो किसान साथी लेट चना बोते हैं, उन क्या होता है, लेट बोते हैं तो फरवरी के टाइम पर गर्मी ज़्यादा पड़ने लगती है। गर्मी ज़्यादा पड़ने से फरवरी लास्ट और मार्च स्टार्टिंग में अगर ज़्यादा पड़ने लगती है तो उकटा रोग देखने को मिलता है। तो उसके मैंने इलाज बताए हैं, उसकी काफ़ी वीडियो हैं मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। लेकिन वहाँ पर प्रिक्जर जैसे फंगीसाइड का काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है मुझे पिछले दो तीन सालों में। तो मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगा कि किसी भी क्रॉप में कोई भी फंगीसाइड या एक पर्टिकुलर फंगीसाइड बेहतरीन रिजल्ट देता है। बीमारियाँ बहुत हैं, केमिकल बहुत हैं, तो हर एक बीमारी पे हर एक केमिकल पर्टिकुलर हमें वो ही डालना चाहिए, तभी जाके हमें रिजल्ट बेस्ट मिलेंगे। आपके यहाँ खेत में कम बीमारियाँ लग रही हैं तो आपको बहुत सस्ता फंगीसाइड से काम चल जाएगा, ज़्यादा बीमारियाँ लग रही हैं तो आपको महंगी फंगीसाइड डालने पड़ेंगे, ये आप समझ सकते होंगे। अब किसान साथियों बात आती है कि हम आगे चलें, जैसे अभी जैसे बीमारियों की बात कर कर रहे थे हम फंगीसाइड के, तो राइजोक्टीनिया नाम की फंगस सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है सोयाबीन की फसल में, जिससे हमें महंगी फंगीसाइड से ही काम चलता है। अब आते हैं किसान साथियों herbicide के ऊपर, खरपतवार नाशक। तो किसान साथियों इन अमोरा वगैरह का रिजल्ट आपने देखा ही है कि नॉर्मल अगर रहता है चारा तो लगभग चौड़ी पत्ती या सकरी पत्ती दोनों पर वो कंट्रोल कर लेता है।
बोखना चारा रहता है तो उसके लिए स्पेशली आपको पता ही है कि क्लोविन आती है क्यूरेन की छोटी सी डिब्बी, वो साथ में मिक्स कर दें तो हमारा बोखना भी मिट जाता है, वो भी नॉर्मल कंट्रोल हो जाता है। उसके बाद आती है किसान साथियों बात, जैसे गार्ड है तो इमेजिथापर है इसमें इसमें बोखना वगैरह आसानी से कंट्रोल हो जाता है, चौड़ी पत्ती सकरी पत्ती वाला दोनों हो जाते हैं। साथ में मैंने आपको पता है ट्राम मिक्स की थी, लेकिन इस बार किसान साथियों रिजल्ट उतने अच्छे नहीं मिले हैं, फसल में खरपतवार है अभी भी। उसके कारण कई हैं, एक तो बारिश का भी मौसम उसके हिसाब से सूटेबल नहीं होना, साथ में जब मैंने अमूरा का स्प्रे किया तो उस टाइम खेत में नमी कम थी और चार पाँच दिन पहले से भी बारिश नहीं हुई और बाद में भी नहीं हुई, तो एक कारण ये अपन समझ सकते हैं कि ये कारण ये हो जाता है। सबसे ज़्यादा किसान साथियों इस बार निराश किया है वो है एजिल, क्योंकि एजिल एक ऐसी दवा है जो हम ज़्यादा उम्र के सोयाबीन और ज़्यादा बड़े चारे पर डालते हैं, जो लंबी पत्ती वाला होता है उस पर डालते हैं। तो एजिल काफ़ी अच्छे रिजल्ट देती थी, लेकिन इस बार काफ़ी निराश किया है। हम ये नहीं कहेंगे कि कंपनी ने केमिकल चेंज कर दिया, जो चारे हैं वो बहुत ज़्यादा डेवलप हो रहे हैं। एक यूएस की स्टडी है उसमें मैंने पढ़ा है, तो इस वजह से मैं कंपनी को दोष बिल्कुल भी नहीं दूंगा, क्योंकि चारे की वैरायटी बढ़ रही हैं और उनकी जो मतलब वो स्ट्रॉन्ग होते जा रहे हैं, इससे जो पुराने केमिकल हैं उनसे वो कंट्रोल नहीं हो पा रहे हैं। आप अगर कमेंट करेंगे तो उस स्टडी को मैं कंप्लीट आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि जो यूएस की स्टडी है खरपतवार को लेकर वो बहुत ही बेहतरीन है, और आखिर में जो पुराने खरपतवार नाशक हैं उनसे आजकल के खरपतवार नष्ट नहीं हो रहे हैं। तो आगे चल के और भी हैवी खरपतवार आएंगे। अब इस बार काफ़ी नया नया है यूपीएल का सेंचुरियन, नो डाउट इसने रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन दिए हैं, बहुत ही शानदार इसके रिजल्ट आए हैं, लेकिन मैं अभी तक इसके रिजल्ट नहीं मानूंगा। चारा मारना हमारा टारगेट नहीं है किसान साथियों। एक चीज़ मैं आप लोगों को भी बता दूं और मैं भी यही समझ के चलता हूं, चारा मारना हमारा टारगेट नहीं है। हमने अगर फूल के टाइम पर स्प्रे किया है और उससे अगर हमारा किसी प्रकार का उत्पादन प्रभावित नहीं होता है तो ये herbicide ये सक्सेस रहेगा। जैसे एजिल को हम स्प्रे करते थे, चाहे फूल के टाइम स्प्रे करें या किसी भी टाइम आप जैसे फूल से फल बन रहा है, छोटा छोटा फल है, तो ये हमारे किसी भी प्रकार के उत्पादन को प्रभावित नहीं करता था। इससे चारा मर गया, बिल्कुल ख़त्म हो गया वहाँ पर। लेकिन हमें एंड ऑफ द डे क्या देखना है किसान साथियों, हमारी फसल का उत्पादन।
कि अगर उत्पादन पे हमने उसको फूल पर भी स्प्रे किया है इस बार, वो हम आपको दिखाएँगे। अब वो हार्वेस्टिंग के टाइम पर दिखाएँगे, जब फसल कटेगी उसकी थ्रेसिंग होगी कि कैसा उत्पादन रहा उस जगह को। उस जगह को मैंने चिन्हित कर लिया है। साथ में जब फूल से फल बन रहा है, छोटा फल है, तो उसमें वो कितना लेट कर रहा है उसको भी मैंने चिन्हित किया है और मैं दिखाऊंगा, क्योंकि टारगेट हमारा है किसान साथियों उत्पादन। उत्पादन पर अगर प्रभावित कर रहा है वो, तो हम उसको सफल नहीं मानेंगे। बाकी ऐसा मैंने, ऐसा मेरे को सुनने में आया है कि उससे थोड़ी सी लेट हो रहा है, मतलब जैसे फूल आ रहा है वो फूल से फल बनने में थोड़ा सा लेट कर रहा है सेंचुरियन। ऐसे कुछ किसानों से मुझे सुनने को मिला है, बाकी वो देखेंगे क्योंकि मैंने किया है स्प्रे और अब उसके बाद अपन रिजल्ट देखेंगे हार्वेस्टिंग के टाइम पर, और मैं पूरा कंप्लीट रिव्यू उसका उस टाइम दे सकूंगा। तो उम्मीद करता हूं किसान साथियों आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल Bharrya Agro Farm को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। बाकी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।